Hello everyone, welcome to your own educational channel vipshu academy. आज जो worksheet आई है आप लोगों की worksheet नंबर 24 है, मैथ्स class 8 के लिए है, 17 दिसंबर 2020 के लिए है। टॉपिक है cube and cube root, cube root. New topic आप लोगों का स्टार्ट हो गया है इसमें। तो आप लोगों को क्या करना है बेटा, इसमें पहले हम क्यूब समझ लेते हैं। क्यूब क्या होता है, जैसे कि आप लोगों को एक नंबर दिया है 11 और इसकी जो घात है वो 3 है, पावर, पावर जो है इसकी 3 है। तो इसी चीज़ को अगर इलेवन, 11 की जो पावर है वो 3 है, यानी कि we have to write 11 3 times and find out the answer. तो यानी कि हमें, हम इसको क्या कह सकते हैं, what is the cube of 11। तो इसको हम पढ़ते कैसे हैं, क्यूब ऑफ 11, यानी कि 11 का क्यूब कितना होगा वो निकालना होता है। तो हम इसको कैसे निकालते हैं, 11 इंटू 11 इंटू 11, 11 11 ज़ा 121 और 11 से फिर से हम करेंगे मल्टीप्लाई तो 131। मतलब कि क्यूब का मतलब होता है किसी भी दिए हुए नंबर को 3 बार मल्टीप्लाई करना और उसका आंसर निकालना, उसी को हम क्यूब कहते हैं। अब हम बात कर लें क्यूब रूट की, तो ये साइन होता है, अ, अ, रूट का, आप सभी को ही पता है। अगर इसके अंदर कोई नंबर नहीं लिखा होता है इसके अंदर, तो हम इसको समझ लेते हैं कि वो स्क्वायर रूट है। अगर इसके अंदर 3 लिख दूँ मैं तो ये बन गया क्यूब रूट। और अगर क्यूब रूट ऑफ 1331 पूछा है तो इसका क्यूब रूट कितना आएगा, 11। यानी कि प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से जब हम इसके फैक्ट-, जोड़े बनाते हैं, पेयरिंग करते हैं, तो अब की बार स्क्वायर रूट में हम पेयरिंग दो दो की करते थे, अब की बार हम तीन तीन के पेयरिंग करेंगे, तो उससे जो आंसर निकलता है पेयरिंग के बाद, तो उसी को ही हम कहते हैं कि square root of 1331 is 11। ठीक है, I hope कि आप लोगों को क्यूब एंड क्यूब रूट के बारे में जो बेसिक, अ, कंसेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अपने टेबल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो बेटा यहाँ पर आप लोगों को ये, अ, जो है नंबर्स दिए हुए हैं, अ, फर्स्ट लाइन में, सेकंड में जो है उसको 3 टाइम्स लिख दिया है और उसका आंसर साथ में लिख दिया इक्वल टू करके। और उसके बाद जो इसके आंसर्स है वो क्यूबिक यूनिट, यानी कि उसकी जो क्यूबिक है वॉल्यूम निकाला हमने, क्यूब का, क्यूब का हमने वॉल्यूम निकाला है। ठीक है, तो क्यूब का जो हमने वॉल्यूम, वॉल्यूम निकाला है अ, वो आया आपकी जो आंसर है क्यूबिक यूनिट, क्यूबिक यूनिट कर दिया, यानी कि, अ, यूनिट कोई भी हो सकता है, सेंटीमीटर, अ, मीटर कुछ भी हो सकता है, इसीलिए तो यहाँ पे जो बीच बीच में छोटे छोटे से जो फिलअप्स है वो हमें पूरे करने हैं। यहाँ पर देखो 1 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो आंसर 1 निकला और इसका आंसर हमने यहाँ लिख दिया। तो इसी तरह से 2 का, 3 का, 4 का सब करा हुआ है। तो हमें ये 5 का जो ये, ये जो है कॉलम ये कंप्लीट करना है। 5 को जब 3 टाइम्स हमने मल्टीप्लाई किया तो 125 आया, तो यहाँ पे कितना आएगा 125। सिमिलरली यहाँ पे आ जाएगा 216 और यहाँ पे आ जाएगा 343 और यहाँ पे आ जाएगा 512, यहाँ पे आ जाएगा 729 और लास्ट वाले में आ जाएगा 1000। ठीक है, अब इस वाले बॉक्स से करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा बेटा 27, तो यहाँ पे आ जाएगा 4 इंटू 4 इंटू 4 और यहाँ पे आ जाएगा आपका, अ, ये है आपका 6 का क्यूब और उसके बाद ये जो है आप लोगों का है 729। तो ये था आप लोगों का जो छोटे छोटे से फिलअप्स इस टेबल के जो आपको कंप्लीट करने थे, ये हो गए। चलो अपने नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं बेटा। यहाँ पर आप लोगों को ये एक्सरसाइज दी हुई है, ये आप लोगों को एक्सरसाइज दी हुई है, ये आप लोगों को कंप्लीट करनी है। तो हम कैसे निकाल लेंगे 11 को, 11 इंटू 11 इंटू 11, तो क्या होगा, 11 का क्यूब निकालना है तो 11 इंटू 11 कितना हो जाएगा, 121, फिर अगेन मल्टीप्लाई बाय 11 तो क्या आएगा 1331। 12 का करेंगे तो 12 इंटू 12 इंटू 12 तो कितना आएगा 144 इंटू अगेन 12 तो कितना हो जाएगा बेटा, इसका आएगा 1728। 13 का निकालो, 13 इंटू 13 इंटू 13 तो 169, तो इंटू अगेन 13 तो कितना हो जाएगा इसका 2197, 2197। 14 का निकालो तो 14 इंटू 14 इंटू 14 तो 14 into 14 will give you 196 and again multiply by 4 then it will give you, uh, 2744। ठीक है, ये आप लोगों के फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ है क्वेश्चंस का सॉल्यूशन। आप लोग ये वीडियो पॉज करके उतार लीजिएगा। Uh, now let's move on to the questions 5 6 7 and 8। तो इसका करते हैं 15 into 15 into 15, 15 into 15 will give you 225, again multiply by 15, uh, will give you 3375। ठीक है, आप 16 इंटू 16 करो तो क्या आएगा बेटा, 16 इंटू 16, 16 इंटू 16 इंटू 16 तो गिव यू 16 इंटू 16 क्या होगा, 256 इंटू अगेन 16, तो 16 से करने पर जो फाइनल आएगा 40 एंड 96, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग उतार लीजिए। फिर 17 एंड 18 का करते हैं। चलो बेटा अब हम इसका कर लेते हैं 17 इंटू 17 इंटू 17, तो 17 इंटू 17 कितना होता है 289, अगेन इंटू 17 तो कितना हो जाएगा 411, 4913। ठीक है, तो अब हम 18 का कर लेते हैं, 18 इंटू 18 इंटू 18, तो 18 इंटू 18 कितना हुआ 324, और 18 इंटू 18 तो कितना मिल जाएगा five eight, five eight three two. ठीक है, 5832 इज़ द आंसर। तो ये थी, ये थे आप लोगों का ये वाला टेबल जो आप लोगों को कंप्लीट करना था। अब इसमें, इसमें देख लेते हैं क्या करना है बेटा। इसमें आप लोगों को करना है ड्रॉ द, तो क्यूब की फिगर आप लोगों को सबको वैसे बनानी आती है जिसमें सारी साइड्स जो है इक्वल होती है। तो क्यूब जो है इस तरह का होता है। ठीक है, ये क्यूब की पिक्चर पे लिख देना क्यूब। ठीक है, ये आपको ड्रॉ करना था। तो बस ये थी आज की आप लोगों की worksheet. आई होप कि आप लोगों को ये worksheet अच्छे समझ में आ गई होगी। अगर आ गई है तो please give thumbs up to you and subscribe this channel for many more such videos. So till next week and next worksheet, goodbye from here. Take care, stay home and stay safe. Thank you so much.